चलिए आज बनाते हैं बहुत मुश्किल लगने वाला cheese cake बहुत ही आसानी से। तो आज हम जो cheese cake बनाने वाले हैं उसे हमें बेक भी नहीं करना है, उसे स्टीम भी नहीं करना है तो no bake no steam cheese cake. तो आज हम बनाने वाले हैं मैंगो cheese cake, क्योंकि मैंगो का सीज़न चल रहा है तो मैंगो cheese cake तो बनता है। तो cheese cake बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए मोल्ड। cheese cake बनाने के लिए एक स्पेसिफिक मोल्ड आता है जो सबके पास नहीं होता है, तो मेरे पास भी नहीं है। तो चलिए आज कुछ जुगाड़ करते हैं और बिना मोल्ड के ही हम cheese cake बनाएंगे। तो no bake, नो स्टीम और नो मोल्ड, तीनों चीज़ हमारे पास कुछ नहीं है, कुछ नहीं करना है, ऐसे ही हम cheese cake बनाएंगे। तो आधी प्रोसेस तो ऐसे ही इजी हो गई है cheese cake बनाने की। तो चलिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिया है बटर पेपर और उसे आपने देखा उस तरह मैंने उसे तीन बार फोल्ड कर लिया है। और अब उसे हमें कट कर लेना है मेज़र करके। जो हमें टिन यूज़ करना है cheese cake बनाने के लिए उसे हम सेंटर में से मेज़र कर लेंगे और उसे कट कर लेंगे और इस तरह इसमें तीन कट लगा लेंगे। बीच का जो कट है वो थोड़ा चौड़ा रहेगा, आजू बाजू के कट है वो हम थोड़े से छोटे करेंगे, मतलब कि स्मॉल रखेंगे। चलिए कट हो गया है और ये बटर पेपर को मैंने खोल लिया है और अब टीन के अंदर हम रख के देख लेते हैं कि अच्छे से फिट आया है कि नहीं। तो ये देखिए बटर पेपर टीन के अंदर अच्छे से फिक्स हो गया है। चलिए अब करते हैं आगे की प्रोसेस। तो यहाँ पे मैंने ले लिए हैं दो पैकेट डाइजेस्टिव बिस्किट के। आप कोई से भी बिस्किट ले सकते हो, आपको जो पसंद है वो ले सकते हो। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन पंद्रह बिस्किट लिए हैं। आप थोड़े ज़्यादा और थोड़े कम भी ले सकते हो, लेकिन मैंने पंद्रह लिए हैं क्योंकि मेरा टीन जिस साइज़ का है उस हिसाब से मुझे पंद्रह बिस्किट चाहिए। और अब इसे हमें क्रश कर लेना है। आप इसे कूट के भी ले सकते हो या फिर इस तरह चॉपर में या फिर मिक्सचर में उसे क्रश कर सकते हो। तो आप देख सकते हो कि बिस्किट को मैंने अच्छे से क्रश कर लिया है। चलिए अब ले लेते हैं एक छोटा सा बोल और उसके अंदर हम ले लेंगे बटर। यहाँ पे हमें मेल्टेड बटर चाहिए, तो मैं बोल के अंदर थोड़ा सा बटर निकाल लूँगी, तकरीबन तीन टेबलस्पून जितना, और इसे मैं माइक्रोवेव में मेल्ट करूँगी। अगर आपके पास माइक्रोवेव नहीं है तो आप स्टील की कोई कटोरी या फिर बर्तन में इसे लेके गैस पे भी गर्म कर सकते हो। बटर को मैं माइक्रोवेव में ट्वेंटी से थर्टी सेकेंड तक गर्म करूँगी। ट्वेंटी सेकेंड में ही ये अच्छे से मेल्ट हो गया है। आप देख सकते हो कि बटर अच्छे से मेल्ट हो गया है क्योंकि गर्मी ही इतनी ज़्यादा है कि इसे मेल्ट होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगा है। चलिए अब ले लेते हैं और एक बोल और अब क्रश किए हुए सारे बिस्किट हम इसके अंदर डाल देंगे और इसके अंदर डाल देंगे बटर और इसे स्पून से अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपको लगे कि बटर थोड़ा सा कम है तो और बटर आप इसके अंदर ऐड कर सकते हो। तो पीछे से मैंने टू टेबलस्पून जितना बटर और ऐड किया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। आपको इसे इस तरह दबा के देख लेना है, अच्छे से ये सेट हो जाए तो समझ लेना है कि हमारा ये मिक्सचर रेडी है।
चलिए अब टिन के अंदर ये सारा मिक्सचर हमें डाल देना है और इसे अच्छे से सेट कर लेना है। तो इसे हमें दबा के अच्छे से इसके अंदर सेट करना होगा ताकि बिस्किट का जो लेयर है अच्छे से सेट हो जाए और जब हम Cheese Cake को कट करें तब उसका जो लेयर है वो बिखरे नहीं, इसीलिए हमें इसे अच्छे से दबा के सेट करना होगा। आप इस तरह का कोई ग्लास ले सकते हो जो नीचे से एकदम फ्लैट होता है, उससे हमें इस तरह दबा लेना है तो ये जो नीचे का लेयर है अच्छे से सेट हो जाएगा। तो मैंने इसे अच्छे से दबा लिया है और ये हमारा लेयर एकदम रेडी है। और अब इसे रख देते हैं फ्रिज में सेट होने के लिए। इसके अंदर हमने बटर का यूज़ किया है तो बटर फिर से सेट हो जाएगा, मतलब कि फ्रिज में रखेंगे तो सॉलिड हो जाएगा। तो ये जो लेयर है हमारा अच्छे से सेट हो जाएगा। चलिए इसको रख देते हैं। और अब मैंने यहाँ पे ले लिया है दो पैकेट दूध, मतलब कि एक लीटर मैंने यहाँ पे दूध ले लिया है। दूध से हम बनाएंगे cream cheese. Cream cheese हम घर पे ही बनाएंगे क्योंकि मार्केट में बहुत महंगी मिलती है और किसी किसी एरिया में मिलती भी नहीं है। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन एक लीटर दूध ले लिया है और इसे गर्म करने के लिए रख दिया है। और अब एक बोल ले लेंगे और इसके अंदर ले लेंगे टू टेबलस्पून जितना विनेगर। आप यहाँ पे लेमन का भी यूज़ कर सकते हो, लेमन जूस का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन लेमन हमें थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए। चलिए अब विनेगर के अंदर ऐड कर देते हैं चार चम्मच भर के पानी। तो जितना हमने विनेगर लिया था उसका दुगना हमें पानी डाल देना है। और अब यहाँ पे मैं लेके आ गई हूँ पतीली, जिसके अंदर मैं दूध गर्म करती हूँ। तो दूध तो ख़त्म हो चुका है, लेकिन इसके अंदर ऊपर जो मलाई बनती है वो मेरे पास है। तो तकरीबन एक लीटर दूध की मैंने मलाई इसके अंदर डाल दी है। तो तकरीबन एक कप जितनी मलाई होगी। और मलाई जैसे ही मेल्ट हो जाए वैसे ही हमें गैस को बंद कर देना है। दूध को हमें उबालना नहीं है, इसमें बिल्कुल भी उबाल नहीं आना चाहिए, इसे हमें थोड़ा सा ही गर्म करना है। पतीली में आपको साइड्स में थोड़े से बबल दिखे तब गैस की फ्लेम को ऑफ कर लेना है और विनेगर वाला मिक्सचर इसके अंदर डाल देना है और धीरे धीरे इसे मिक्स कर लेना है। तो आप देख सकते हो कि हमारा चीज़ बनके एकदम रेडी है। इसका टेक्सचर थोड़ा सा चिपचिपा होता है पनीर के कंपैरिजन में। पनीर और चीज़ बनाने का प्रोसेस ऑलमोस्ट सेम होता है, लेकिन इसमें खाली हमें दूध गर्म करने में थोड़ा सा ध्यान रखना होता है। चीज़ बनाने में हमें दूध को थोड़ा सा ही गर्म करना होता है और पनीर बनाने के लिए हमें दूध में एक उबाल लाना होता है। चलिए अब चीज़ को छान लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले ली है एक पतीली, उसके ऊपर रख दी है एक छलनी और उसके ऊपर रख दिया है एक मलमल का कपड़ा और इसे इस तरह मैंने छान लिया है। इसे हमें अच्छे से निचोड़ लेना है, सारा जो एक्सेस वाटर है वो हमें निकाल लेना है। और अब इस चीज़ को हमें दो से तीन बार अच्छे से धो लेना है ताकि जो विनेगर की इसके अंदर खटास है वो सारे निकल जाए। तो इसे हम ठंडे पानी से दो से तीन बार एकदम अच्छे से धो लेंगे। यहाँ पर मैं आपको एक बात बताना भूल गई हूँ कि आप यहाँ पे घर की बनी मलाई का यूज़ करना नहीं चाहते हो तो आप मार्केट में जो फ्रेश क्रीम मिलती है उसका भी यूज़ कर सकते हो। तो चलिए अब यहाँ पे हमारा चीज़ भी अच्छे से धुल के एकदम रेडी है। इसे एकदम से हमें नहीं निचोड़ देना है, इसके अंदर थोड़ा सा पानी हम रखेंगे, थोड़ा सा मॉइस्चर रखेंगे ताकि ये थोड़ा सा क्रीमी बने।
चलिए अब ले लेते हैं एक और बोल और उसके अंदर हम निकाल लेंगे ये सारा चीज़। यहाँ पे हमें थोड़ी सी बड़ी साइज़ का बोल लेना है क्योंकि चीज़ को हमें फेंटना भी है, तो फेंटने के लिए थोड़ी सी जगह चाहिए, तो थोड़ा सा बड़ा बोल लेंगे और कपड़े के अंदर जो भी चीज़ बची है वो सारी चीज़ हम इसके अंदर ले लेंगे। आप देख सकते हो कि एकदम परफेक्ट चीज़ बन के रेडी है। और अब इसके अंदर हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक, ज़्यादा नहीं डालेंगे, एकदम पिंच जितना हम इसके अंदर नमक डालेंगे क्योंकि चीज़ के अंदर नमक होता है। और अब इसके अंदर मैंने डाल दिया है एक टेबलस्पून जितना बटर और दो से ढाई बड़े चम्मच भर के हम डाल देंगे इसके अंदर व्हिपिंग क्रीम। अगर आपके पास व्हिपिंग क्रीम नहीं है तो आप एक कप भर के फ्रेश क्रीम भी ले सकते हो। और अब इसके अंदर डाल देंगे तीन चम्मच भर के पिसी हुई चीनी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इसे फेंट लेंगे। तो इस तरह का मेरे पास बीटर है, डबल बीटर। अगर आपके पास इस तरह का बीटर नहीं है तो आप विस्कर से भी इसे फेंट सकते हो। तो मैंने यहाँ तकरीबन इसे पाँच से सात मिनट के लिए अच्छे से फेंट लिया है। अगर आप विस्कर का यूज़ कर रहे हो तो इसे आपको थोड़ा सा ज़्यादा फेंटना होगा। चलिए अब ले लेते हैं एक पकी हुई आम और इसे हमें कट कर लेना है, छील के इसे कट कर लेना है और इसका पल्प बना लेना है। पल्प बनाने के लिए इसके अंदर हम बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं करेंगे। इसके अंदर हम डाल देंगे एक चम्मच भर के चीनी और इसे मिक्सचर में क्रश कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा मैंगो पल्प एकदम रेडी है। और अब इसे डाल देना है चीज़ वाले मिक्सचर में, तकरीबन तीन से चार चम्मच जितना पल्प है ये। और अब इसे हमें फिर से फेंट लेना है। तो अब फिर से हमें इसे पाँच से सात मिनट के लिए फेंट लेना है। पाँच से सात मिनट में ये अच्छे से लाइट और फ्लफ़ी हो जाएगा। तो आप देख सकते हो कि एकदम लाइट और फ्लफ़ी हमारा ये जो मिक्सचर है, चीज़ का मिक्सचर एकदम रेडी है। मिक्सचर हमारा जितना लाइट और फ्लफ़ी होगा उतना ही हमारा Cheese Cake बढ़िया बनेगा। तो जब तक ये अच्छे से लाइट और फ्लफ़ी ना हो जाए तब तक इसे हमें फेंट लेना है। चलिए अब फ्रिज से निकाल लेते हैं टिन, जिसके अंदर हमने बिस्किट का मिक्सचर सेट किया था। तकरीबन आधे से पौना घंटा हो गया है और मिक्सचर अच्छे से सेट हो गया है। और अब जो चीज़ वाला मिक्सचर हमने रेडी किया है वो इसके ऊपर डाल देना है। सारा मिक्सचर हम डाल देंगे और अब इसे हमें थोड़ा सा टैप कर लेना है ताकि मिक्सचर अच्छे से सेट हो जाए और स्पैचुला की हेल्प से इसे ऊपर से इवनली स्प्रेड कर लेना है और इसे रख देना है फ्रिज में चार से पाँच घंटे के लिए। चार से पाँच घंटों में हमारा Cheese Cake एकदम अच्छे से सेट हो जाएगा। चलिए चार से पाँच घंटे होने को आए हैं और अब मैंने ले ली है एक मैंगो और इसे हमें कट कर लेना है। ऊपर से हम इसे गार्निश करेंगे पके हुए मैंगो से, तो इसे छोटे-छोटे पीसेस में हम कट कर लेंगे। तो इस तरह आप इसे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर सकते हो। तो आप देख सकते हो कि अच्छे से हमारे स्क्वायर पीसेस निकल के आ गए हैं और Cheese Cake हमारा अच्छे से सेट हो गया है। चलिए अब इसे अनमोल्ड कर लेते हैं। इसे टिन से निकालने के लिए चारों तरफ से हमें थोड़ा इसे खींचना होगा। जो बटर पेपर है उसे हम खींचेंगे तो इजीली ये निकल आएगा। तो ये देखिए Cheese Cake हमारा निकल के आ गया है। और अब इसे ले लेते हैं एक बोर्ड के ऊपर। आप देख सकते हो कि कितना परफेक्टली हमारा Cheese Cake सेट हुआ है। चलिए अब इसे गार्निश कर लेते हैं पके हुए मैंगो से। तो ये लीजिए, Cheese Cake हमारा एकदम रेडी है। No bake, no steam, no mould, mango cheese cake एकदम रेडी है। अब मार्केट से महंगे महंगे Cheese Cake लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आप घर पे ही इसे आसानी से बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बना सकते हो। तो मैंगो का सीज़न जाए उससे पहले ये मैंगो Cheese Cake ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्णा।